आइडिया वीडियो, कक्षा एक और दो के बच्चों की माताओं के लिए। नमस्ते, आज की मीटिंग में आप सभी का स्वागत है। आशा है आपको पिछले हफ़्ते का आइडिया वीडियो पसंद आया होगा। चलिए आज के काम की शुरुआत करते हैं। पिछले हफ़्ते की अक्षर से नाम बताने की गतिविधि तथा कक्षा एक के लिए चित्र गिनकर सही अंक से मिलान करना और कक्षा दो की सवालों के जवाब लिखने की वर्कशीट और अपने सीक्रेट सुरक्षित रखें। इस वीडियो पर आपके अनुभव ज़रूर बताएँ। अब साथ लाई हुई वर्कशीट हाथ में पकड़कर फ़ोटो खींचते हैं। तब तक वीडियो पॉज करते हैं। हमारी इस गतिविधि का नाम है करके देखते हैं। माताओं को आमने सामने खड़ा करें। दोनों माताओं को रस्सी से बांधकर पानी से भरी छोटी बोतल दें। साथ ही समान दूरी पर कागज़ के कुछ गिलास रखें। अब दो माताओं को बोतल से गिलास उठाकर एक दूसरे में इकट्ठा कर तय की गई दूरी वाली रेखा तक पहुँचना है। जो माता सबसे पहले रेखा पार करेगी, वह विजेता होगी। यह गतिविधि होने तक वीडियो यहाँ पॉज करते हैं। आशा है यह गतिविधि सभी माताओं ने आनंद के साथ की होगी। अब आगे की गतिविधि देखते हैं, जिसका नाम है कुछ नया सीखते हैं। स्कूल के साथ साथ बच्चों से घर पर भी जोड़ के सवाल करवाए जाएँ तो उनकी समझ पक्की होती है। घर पर उपलब्ध चीज़ों से उन्हें आसानी से समझाया जा सकता है। आइए इस वीडियो के माध्यम से समझते हैं।
जोड़? आखिर ये जोड़ क्या होता है? हाँ, शायद कुछ टूट जाता है तो हम उसे जोड़ देते हैं। लेकिन यह तो गणित का जोड़ नहीं हो सकता। तो गणित में जोड़ का क्या मतलब है? चलो इसे एक कहानी से समझें। आओ एक छोटी सी कहानी से इसे समझें। आपके जन्मदिन पर आपके पापा ने आपको ये पेंसिल दी। कितनी है ये? एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो आपको मिली ये कुल पाँच पेंसिल।
और फिर आपकी मम्मा ने भी आपको कुछ पेंसिल दी। कितनी दी है? एक, दो। तो आपकी मम्मा ने आपको दी ये दो पेंसिल और। तो अब जरा आप बताओ कि आपके बक्से में कुल कितनी पेंसिल हो गई? सोचो सोचो, कैसे निकालेंगे इसे? तो आपके पास थी पहले ये पाँच पेंसिल, फिर कुछ समय बाद आपकी मम्मा ने भी आपको कुछ पेंसिल दी। इसलिए हम क्या करेंगे? जोड़ करेंगे, क्योंकि जब चीज़ें थोड़े और बढ़ जाती हैं या चीज़ों को मिलाया जाता है तो हम वहाँ जोड़ करते हैं। तो आपको कितनी और मिली? ये दो पेंसिल और मिली है। तो देखिए जरा, पाँच जोड़ दो कितना हुआ? चलो गिन कर देख लेते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। इसका मतलब आपके बक्से में है कुल सात पेंसिल, यानी पाँच जोड़ दो बराबर सात होता है।
इस वीडियो का फ़ायदा आपको कैसे हो सकता है? सभी माताएँ बारी बारी से समूह में बताएँ। चलिए अब आगे की गतिविधि देखते हैं, जिसका नाम है घर जाकर बच्चों से करवाएँ। बच्चा आईने के सामने बैठे, फिर अलग अलग चेहरे बनाएँ, जैसे खुश, उदास, गुस्सा। देखते हैं कितने चेहरे बना सकते हैं। इसके साथ ही कक्षा एक की दिए गए शब्दों पर पेंसिल फेर कर रिक्त स्थान में शब्द लिखना और कक्षा दो की रिक्त स्थान भरने की वर्कशीट घर में बच्चों के साथ पूरी करें। क्या बच्चे ने बताई हुई गतिविधि और वर्कशीट करने में आनंद लिया? यह अनुभव हमारे साथ अवश्य साझा करें। आज की गतिविधियाँ यहाँ पर समाप्त हो रही हैं। ऐसे ही और नई जानकारियों और गतिविधियों के साथ अगले हफ्ते फिर मिलते हैं। तब तक के लिए अपना व बच्चों का ख्याल रखें। धन्यवाद।